Good morning friends, this is Bhanu and you welcome to my YouTube channel The Adhyapak. और एक अपडेट आ रही थी JSSC की तरफ से, यानी कि एक आवश्यक सूचना थी। तो यह आवश्यक सूचना क्या है तो जानेंगे इस वीडियो में।
तो देखिए, ये आवश्यक सूचना जो कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से आ रही है और कहा गया संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 मुख्य के अंतर्गत प्रारंभिक विद्यालय में अर्हता प्राप्त शिक्षकों के लिए आरक्षित 25% पदों में अपूरित रिक्त पदों के विरुद्ध सीधी भर्ती तहत गैर अनुशंसित अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन के संबंध में आवश्यक सूचना। यानी कि जो संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 में जिस पर प्रारंभिक विद्यालय के लिए जो परीक्षा हुई थी, जिस पर जो 25% रिजर्व सीट के लिए सीधी भर्ती होने वाली थी और उसका जो प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए जो डेट दिया गया था उसके संबंध में आवश्यक सूचना है। आप देख सकते हैं यह आवश्यक सूचना 19/4/2021 यानी कल जारी किया गया है। और संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 से संबंधित अभ्यर्थियों से निम्नलिखित प्रमाण पत्रों की प्रारंभिक जांच कार्यक्रम में आवश्यक सूचना दिनांक 16/3/2021 के माध्यम से परिवर्तन किया गया था। यानी कि जो अभ्यर्थी इससे संबंधित है, जो डेट रखा गया था 16/3/2021 को, उस पर जो परिवर्तन हुआ था आप देख सकते हैं। ये तीन जिला था जो कि गढ़वा, बोकारो और धनबाद। इसमें जो डेट 19 और 22 को रखा गया था उसको बदल करके जो तिथि बनाया गया था वो 22/4/2021 को रखा गया था। और अब जो इस पर एक आवश्यक सूचना आ रहा है कि राज्य में कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रसार एवं दिनांक 19/4 से दिनांक 23/4/2021 तक सचिवालय के पदाधिकारियों के सामूहिक अवकाश के रहने के कारण दिनांक 22/4/21 को निर्धारित प्रमाण पत्रों की प्रारंभिक जांच दिनांक 22/6/21 को 11 पूर्वाह्न से 5:30 अपराह्न तक किया जाएगा। यानी कि जो आपका डेट एक फिक्स किया गया था 22/4/2021, उसको बदल के 22/6/2021 किया जा रहा है, क्योंकि अभी जो कोविड नाइन्टीन महामारी का प्रसार है वह फैल रहा है, जिस कारण से जो पदाधिकारी हैं वह सामूहिक अवकाश में है। तो आपका 22/4/21 को जो प्रमाण पत्र जांच होने वाले थे वो नहीं हो पाएगा। तो ये एक आवश्यक सूचना था जो कि जो भी अभ्यर्थी इससे संबंधित रखते हैं, जो इस परीक्षा में बैठे हुए थे और जिनका यह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाले थे, तो आपको एक टेंटेटिव डेट दिया गया है, वो है 22/6/2021। तो इस डेट को याद रखिएगा कि अब जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो 22/6/2021 को होगा। तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो कि आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, और वीडियो में नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।